Hello friends and my student pharmaceutical quality assurance BP606T के इस वीडियो में हम लोग quality control test for rubbers closure के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के पहले वीडियोस में हम लोगों ने quality control test for glass के बारे में बात किया था, मेटल्स और प्लास्टिक के कंटेनर्स के क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट के बारे में बात किया था। इस वीडियो में हम लोग जो हमारे रबर्स के क्लोजर्स होते हैं उनके हमारे कौन-कौन से क्वालिटी कंट्रोल के टेस्ट होते हैं उनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग quality control test for rubber closures के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली सात से आठ ऐसे टेस्ट हैं जो कि हम लोग अधिकतर अपनी जो होती है रबर के क्लोजर उनकी क्वालिटी को चेक करने के लिए यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is called the sterility test. उसके बाद में हमारा आता है that is called वो फ्रेगमेंटेशन टेस्ट। इसमें हमारा जो होता है एक्वस हमारी प्रिपरेशन होती है उनके लिए भी हम लोग अलग से करते हैं, और जो हमारी ड्राई प्रिपरेशन है जिनमें हम लोग जो हमारे वो रबर के क्लोजर हैं उनको यूज करते हैं उनके लिए हम लोग अलग से टेस्ट यहाँ पे एक तरह से करते हैं। उसके बाद में जो हमारा है अगला टेस्ट, ये हमारा सेल्फ सील एबिलिटी टेस्ट। उसके बाद में अगला है हमारा pH of the aqueous extract. उसके बाद अगला है that is the वो लाइट एब्जॉर्प्शन टेस्ट, और उसके बाद हमारा अगला है that is the वो रिड्यूसिंग सब्सटेंस का हमारा टेस्ट होता है, और अंतिम में है हमारा that is the वो रेसिड्यू ऑन the evaporation. ये हमारे ऐसे टेस्ट हैं जिनको हम लोग अपने जो रबर क्लोजर है उनकी क्वालिटी को चेक करने के लिए यूज करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग एक एक करके इन सारे टेस्ट को किस तरह से परफॉर्म करते हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो इस प्लेस, इस प्लेस पे हम लोग सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि जो हमारा सैंपल होता है, जो हमारा वो रबर का वहां पे सैंपल होता है जिसके ऊपर हम लोग टेस्ट करते हैं, उसको सब हम लोग कैसे यहाँ पे प्रिपेयर करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो भी हमारे क्लोजर्स वो रबर के होते हैं उनको सबसे पहले हम लोग अच्छे से जो हमारे होते हैं यहाँ पे एनायनिक सरफेस एक्टिव एजेंट्स होते हैं उनसे हम लोग पांच मिनट तक अच्छे से सबसे पहले इनको वॉश कर लेते हैं। उसके बाद में हम लोग इस, इसको यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली पांच बार डिस्टिल्ड वाटर से अच्छे से फिर से वॉश करते हैं, और फिर उसके बाद में इसको यहाँ पे वो 200 ml जो हमारा होता है वाटर उसके अंदर हम लोग इसको प्लेस कर देते हैं और इसका जो वेट है उसको हम लोग वहां पे नोट डाउन कर लेते हैं। और फिर जो भी हमारा वहां पे कंटेनर है उसको एल्युमिनियम फॉयल से अच्छे से सील कर देते हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं कि 121 डिग्री सेंटीग्रेड पर 30 मिनट तक के लिए इसको हम लोग ऑटोक्लेव के अंदर प्लेस कर देते हैं। और जब जो हमारा 30 मिनट वहां पे कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद में इसको फिर हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, अच्छे से यहाँ पे कर लेते हैं, वो कूल कर लेते हैं, और इसके अंदर जो हमारा होता है एक तरह से सोल्यूशन उसको फिर हम लोग वहां पे बाहर निकाल लेते हैं। तो आसान तरीके से एक बार इसको हम लोग फिर से देख लेते हैं कि जो भी हमारे होते हैं रबर्स के क्लोजर्स होते हैं उसको सबसे पहले हम लोग अप्रॉक्सीमेटली पांच मिनट तक जो हमारे होते हैं एनायनिक होते हैं सरफेस एक्टिव एजेंट उनसे हम लोग अच्छे से वॉश कर लेते हैं। फिर हम लोग डिस्टिल वाटर को यूज करते हैं और उससे पाँच बार इसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं, जो हमारे क्लोजर्स होते हैं उनको एक हम लोग ले लेते हैं वहां पे बीकर के अंदर और उसमें वहां पे 200 हंड्रेड एम एल वाटर को डाल देते हैं। उसको जब हम लोग वाटर को डालते हैं तो वहां पे उसका वेट ले लेते हैं और उसके बाद में एल्युमिनियम फॉइल से उसको अच्छे से सील कर देते हैं और 121 डिग्री सेंटीग्रेड पर 30 मिनट तक उसको ऑटोक्लेव में हम लोग वहां पे प्लेस कर देते हैं। तो जब 30 मिनट कंप्लीट हो जाता है तो इसको कूल कर लेते हैं और उसके अंदर जो हमारा होता है एक तरह से सोल्यूशन जिसके अंदर हमारा क्लोजर था उसको हम लोग वहां पे एक तरह से फिल्टर करके जो हमारा वहां पे होता है सोल्यूशन उसको बाहर निकाल लेते हैं। अब हम लोग ये जो हमारा सोल्यूशन प्रिपेयर होता है ये हमारा यहाँ पे सोल्यूशन ए है और इसको यूज कर करके हम लोग अलग अलग जो हमारे टेस्ट होते हैं उनको यहाँ पे हम लोग करते हैं, परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहला टेस्ट है हमारा स्टेरिलिटी टेस्ट। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग ये जो हमारा हमने अभी सोल्यूशन प्रिपेयर किया था इसको यहाँ पे उपयोग नहीं करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं कि जो हमारे क्लोजर्स होते हैं उनको फिर हम लोग स्टरलाइजेशन उसका हम लोग वहां पे करते हैं अप्रॉक्सीमेटली वो 64 से 66 वो डिग्री सेंटीग्रेड तक और वो 0.7 वो किलो पास्कल के जो प्रेशर है उसके ऊपर हम लोग 24 आवर तक के लिए इसको वहां पे प्लेस कर देते हैं। और हम इसको जब देखते हैं 24 आवर के बाद में अगर वो जो हमारे हैं एक तरह से रबर वो वहां पे वो टैकी एक तरह से वो नहीं हो जाते या सॉफ्ट वहां पे वो नहीं हो जाते हैं तो उस कंडीशन में हमारा जो रबर है वो स्टरलिटी टेस्ट को वहां पे पास कर जाता है। मीन्स अगर हम लोग इसको स्टरलाइजेशन की प्रोसेस में भी उपयोग करेंगे तो हमारा जो रबर है वो वहां पे खराब नहीं होगा। उसके बाद में है हमारा अगला that is called the fragmentation test. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो हम लोग दो तरह से यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो जो हमारा सबसे पहला है फॉर एक्वस प्रिपरेशन। तो अगर इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो कि जो भी हमारे यहाँ पे होते हैं एक तरह से वायल्स होते हैं हम लोग लेते हैं टोटल यहाँ पे लेते हैं ट्वेल्व जो हमारे होते हैं वायल्स और उनको फिर जो हमारे होते हैं वो रबर के क्लोजर उनसे अच्छे से यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। और उसके एक तरह से पहले हम लोग उसका जो हमारा होता है एक तरह से वायल उसका जो होता है नॉमिनल वॉल्यूम उससे अप्रोक्सीमेटली हम कह सकते हैं कि वो चार एम एल कम वॉल्यूम हम लोग अपने वायल्स के अंदर वहां पे फिल कर देते हैं और फिर उसके बाद में वो रबर के क्लोजर से हम लोग इनको अच्छे से पैक कर देते हैं। तो जब ये यहाँ पे अच्छे से पैक हो जाते हैं तब हम लोग एक हाइपोडर्मिक जो हमारी वो निडल्स होती हैं उनको यहाँ पे उपयोग करते हैं और इसके अंदर हम लोग यहाँ पे एक एम एल जो हमारा वाटर है उसको वहां पे करते हैं, इंजेक्ट करते हैं और उसके अंदर से हम कह सकते हैं कि एक एम एल एयर को भी हम लोग वहां पे बाहर निकालते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि एक एम एल हमने वहां पे जो हमारी होती है हाइपोडर्मिक हमारी वो निडल्स होती हैं उससे एक एम एल जो हमारा वाटर है उसको हमने उसके अंदर इंसर्ट किया, एक एम एल एयर को हमने वहां पे उसमें से बाहर वो निकाल लिया। ये हम जितनी भी हमारी होती हैं एक तरह से बारहों की बारहों वायल के ऊपर हम लोग इसको यहाँ पे परफॉर्म करते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे चार बार रिपीट करते हैं। तो उसके बाद में हम लोग इस प्लेस पे, इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो भी हमारे होते हैं यहाँ पे वायल्स होते हैं उनके अंदर का जो लिक्विड है उसको फिर वहाँ पे हम लोग निकाल लेते हैं और फिर उसको वहाँ पे हम लोग फिल्टर करते हैं। और जो हमारा यहाँ पे होता है फिल्टर, उसका जो पोर साइज है वो जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर से, वो का जो पोर साइज है उसके फिल्टर से हम लोग इसको यहाँ पे फिल्टर करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारे होते हैं वो नंबर ऑफ इसके अंदर होते हैं वो फ्रेगमेंट्स होते हैं वो उस प्लेस पे नॉट मोर देन दस होने चाहिए। मीन्स अगर वो वहाँ पे वो दस से कम है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट पास हो जाता है और अगर दस से ज्यादा है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट वहाँ पे फेल हो जाता है। और जो हमारे होते हैं तो वो हम कह सकते हैं वो ब्यूटाइल हमारे वो रबर्स होते हैं, अगर उसका क्लोजर है तो उस कंडीशन में not more than fifteen particles वहां पे अलाउड होते हैं। मीन्स अगर जो हमारे पार्टिकल्स हैं वो वहां पे फिफ्टीन से कम है तो हमारा जो क्लोजर है वो पास हो जाएगा और अगर फिफ्टीन से ज्यादा है तो जो हमारा रबर क्लोजर है वो वहां पे फेल हो जाएगा। उसके बाद में जो हमारा अगला टेस्ट है ये है फॉर ड्राई प्रिपरेशन। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि जो भी हमारे वहाँ पे एक तरह से वो क्लोजर्स होते हैं वो प्रिपेयर्ड हमारे वहाँ पे एक तरह से क्लोजर्स होते हैं, उनसे हम लोग यहाँ पे वो ट्वेल्व जो वायल्स हैं उनको अच्छे से क्लोज कर देते हैं। हालांकि फिर हम लोग यहाँ पे लेते हैं हाइपोडर्मिक वो निडल लेते हैं और उससे एक एम एल जो हमारा वाटर है उसको इसके अंदर हम लोग वहाँ पे इंजेक्ट करते हैं और एक एम एल एयर उसमें से रिमूव करते हैं। तो इस प्रोसेस को अगेन हम लोग यहाँ पे चार बार रिपीट करते हैं। उसके बाद में हमारा जो उसके अंदर होता है लिक्विड उसको फिर हम लोग यहाँ पे करते हैं एक तरह से फिल्टर करते हैं और अगेन जो हमारा होगा वहां पे फिल्टर का पोर होगा वो जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर का पोर होना चाहिए। तो अगर हमारे जो वहां पे नंबर ऑफ होते हैं एक तरह से फ्रेगमेंट वो अगर दस से कम है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट पास हो जाएगा और दस से ज्यादा है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट फेल हो जाएगा। और अगर जो हमारी रबर है वो है वो ब्यूटाइल, तो उस कंडीशन में अगर जो पार्टिकल्स हैं वो वहां पे फिफ्टीन से ज्यादा होंगे तो टेस्ट फेल हो जाएगा, फिफ्टीन से कम होंगे तो टेस्ट हमारा पास हो जाएगा। उसके बाद में जो है हमारा अगला टेस्ट ये है हमारा सील, सेल्फ सीलिंग एबिलिटी। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं, तो जो हमारे होते हैं एक तरह से वायल्स उनको जो हमारे वो प्रिपेयर्ड क्लोजर्स होते हैं उनसे हम लोग वहां पे क्लोज कर देते हैं और फिर अगेन हम लोग हाइपोडर्मिक जो हमारी निडल्स होती हैं उसको हम लोग उस प्लेस पे यूज करते हैं और फिर उससे हम लोग जो हमारा होता है वो रबर का क्लोजर उसको वहां पे प्रिक करने का काम करते हैं, उसमें होल करने का काम करते हैं और इसको हम लोग दस बार वहां पे जो हमारी वो निडल्स होती है उससे वहां पे प्रिक करते हैं अलग अलग प्लेस पे। तो उस कंडीशन में क्या है कि जब हम लोग जो हमारी वो निडल्स हैं उससे 10 बार अलग अलग प्लेस पे वहाँ पे एक तरह से पियर्स करते हैं या हम कह सकते हैं वो प्रिक करते हैं। उसके बाद में जो हमारी वायल्स होती हैं उसको हम लोग एक वहाँ पे लेते हैं, एक तरह से वो सोल्यूशन लेते हैं 0.1% weight by volume solution of the जो हमारा मेथिल ब्लू होता है उसका हम लोग यहाँ पे लेते हैं, वो सोल्यूशन लेते हैं और उसको फिर हम लोग एक वहाँ पे जो हमारा कंटेनर है उसके अंदर प्लेस कर देते हैं और उसका जो प्रेशर है वो वहाँ पे हम लोग अप्रोक्सीमेट वो ट्वेंटी वो सेवन वो किलो पास्कल तक उसका जो प्रेशर है वो वहाँ पे रिड्यूस कर देते हैं दस मिनट तक के लिए। तो जब हमारा वहाँ पे 10 मिनट कंप्लीट हो जाता है तो जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसको फिर से हम लोग वहाँ पे रिस्टोर करते हैं और उसके बाद में जो हमारी वायल्स होती हैं उसको उसमें 30 मिनट तक के लिए छोड़ देते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब हम लोग वहाँ पे एक तरह से जो वैक्यूम है वो क्रिएट करते हैं तो क्या होता है कि जो भी हमारी वायल्स हैं उसके अंदर का अगर उसमें उस प्लेस पे अगर होल होंगे तो वो एयर को उस प्लेस पे करेगा, सक करेगा और जैसे ही हम प्रेशर को रिलीज करेंगे उस कंडीशन में क्या होगा कि जो हमारा होगा वहां पे एक तरह से मेथिलीन ब्लू का हमारा सोल्यूशन होगा, उसका कुछ पार्ट हमारा वहां पे वायल्स के अंदर इंटर कर जाएगा अगर वहां पे पोर्स होंगे। तो इस कंडीशन में क्या है कि अगर जो हमारा वहां पे एक तरह से वायल्स हैं उनमें हमें किसी भी प्रकार का कलर का ट्रेस अगर देखने को प्राप्त नहीं होता है, इसका मतलब ये है कि जब भी हमने वहां पे जो हमारी वो निडल थी उसको वहां पे इंसर्ट किया और जब बाहर वो निकाला तो हमारी जो रबर है उसने अपने आप को प्रॉपरली फिर से सील कर लिया और ये इसकी जो होती है एक तरह से वो सेल्फ सील करने की एबिलिटी है उसको यहाँ पे हमें इंडिकेट करता है। उसके बाद इसमें है हमारा अगला टेस्ट, ये है हमारा pH of the aqueous extract. तो इस कंडीशन में जो हमने स्टार्टिंग में जो सोल्यूशन ए प्रिपेयर किया था उसको अब हम लोग यहाँ पे उपयोग करेंगे। तो जो हमारा यहाँ पे था वो सोल्यूशन ए, उसका हम लोग यहाँ पे लेते हैं 20 एम एल इस प्लेस पे लेते हैं और उसमें फिर ऐड करते हैं 0.1 एम एल ब्रोमोथाइमॉल ब्लू को उसके अंदर हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब हम लोग इसके अंदर small amount of 0.01 M N A O H को जब वहाँ पे ऐड करते हैं तो इसका जो कलर है वो हमें ब्लू से येलो में चेंज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा एन ए ओ एच है उसको यहाँ पे उपयोग करते हैं तो इसमें जो हमारा वो कलर में होना चाहिए चेंज, वो हमारा वो 0.3 एम एल से एक तरह से वो ज़्यादा में चेंज नहीं होना चाहिए। मीन्स 0.3 एम एल से कम की क्वांटिटी में ही अगर हम लोग एन ए ओ एच को वहाँ पे ऐड करते हैं तो उस कंडीशन में ये कलर चेंज हमें देखने को प्राप्त होना चाहिए। और अगर हम लोग एच सी एल को यूज़ करते हैं तो इस कंडीशन में ये जो हमारा होता है कलर में चेंज, ये हमारा 0.8 एम एल से ज़्यादा में देखने को प्राप्त नहीं होना चाहिए। तो इस कंडीशन में हम लोग अपना जो एक्वस एक्सट्रैक्ट है उसका पीएच यहाँ पे चेक कर लेते हैं। उसके बाद में जो है हमारा अगला that is the light absorption test. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में हमारा हमने जो प्रिपेयर किया था सोल्यूशन ए, उसको हम लोग एक वहाँ पे लेते हैं मेम्ब्रेन फिल्टर लेते हैं 0.5 एक तरह से माइक्रॉन का हम लोग वहाँ पे लेते हैं मेम्ब्रेन फिल्टर, और उससे जो हमारा सोल्यूशन ए है उसको वहाँ पे फिल्टर हम लोग कर लेते हैं और फिर उसका एब्जॉर्बेंस हम लोग यहाँ पे वो 220 से 360 जो हमारा नैनोमीटर की वेवलेंथ की रेंज है उससे हम लोग इसका यहाँ पे जो होता है एब्जॉर्बेंस वो यहाँ पे चेक करते हैं। तो, तो इस प्लेस पे जो हमारा एब्जॉर्बेंस है वो हमारा टू से ज़्यादा यहाँ पे नहीं होना चाहिए। अगर ये हमारा टू से ज़्यादा है तो उस कंडीशन में जो हमारा होगा यहाँ पे वो लाइट एब्जॉर्प्शन टेस्ट वो यहाँ पे फेल हो जाएगा, और अगर ये यहाँ पे टू से कम है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट यहाँ पे पास हो जाएगा। उसके बाद में जो है हमारा अगला ये हमारा वो रिड्यूसिंग सब्सटेंस। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में जो हमारा होता है सोल्यूशन ए, उसका हम लोग यहाँ पे 20 एम एल सबसे पहले लेते हैं और फिर उसमें हम लोग वहाँ पे एक M L one M H two S O four को इसके अंदर ऐड करते हैं और उसके बाद में इसके अंदर हम लोग अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे twenty M L zero point zero zero two M K M N O four को ऐड करते हैं और तीन मिनट तक अच्छे से बॉयल कर लेते हैं। तो आसान तरीके से एक बार फिर से देख लेते हैं कि जो हमारा सोल्यूशन ए था उसका हमने 20 एम एल लिया, उसमें एक एम एल हम लोगों ने one M H two S O four को ऐड किया और इसमें हम लोगों ने यहाँ पे एक तरह से twenty M L zero point zero zero two M K M N O four को ऐड किया और फिर अच्छे से हमने इसको बॉयल कर लिया। और उसके बाद में इसमें हम लोगों ने एक ग्राम पोटेशियम आयोडाइड को इसके अंदर ऐड किया। जब हम लोग इसके अंदर पोटेशियम आयोडाइड को ऐड कर देते हैं, अब हम लोग इसका जो टाइट्रेशन है वो 0.01 एम सोडियम थायोसल्फेट के साथ में स्टार्च को इंडिकेटर के रूप में उपयोग करके हम लोग इसका टाइट्रेशन करते हैं। तो ये हमारा टाइट्रेशन ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का टाइट्रेशन इस प्लेस पे कहलाता है। और इस प्लेस पे हम लोग एक लेते हैं ब्लैंक और उसका भी जो हमारा टाइट्रेशन है उसको हम लोग यहाँ पे एक तरह से परफॉर्म करते हैं। तो इस कंडीशन में जो भी हमने यहाँ पे वो दोनों एक तरह से वो टाइट्रेशन एक तरह से किए, जो हमारा वो सोल्यूशन ए था उसका हमने टाइट्रेशन किया और एक ब्लैंक का हमने यहाँ पे टाइट्रेशन किया। तो इस कंडीशन में जो हमारा टाइट्रेशन का यहाँ पे आता है एक तरह से वॉल्यूम, वो इस प्लेस पे वो 0.7 एम एल से वो ज़्यादा इनके बीच में हमें डिफरेंस देखने को प्राप्त नहीं होना चाहिए। तो इस कंडीशन में हमारा टेस्ट जो है इसको पास कर जाएगा। और इसमें है हमारा अंतिम जो टेस्ट है that is the residue on evaporation. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा होता है यहाँ पे एक तरह से सोल्यूशन ए उसका 50 एम एल हम लोग यहाँ पे वो लेते हैं और उसको हम लोग 105 डिग्री सेंटीग्रेड पे इवापोरेट करते हैं जब तक कि वो कम्प्लीटली ड्राई नहीं हो जाता। फिर जो हमारा वहाँ पे आता है रेसिड्यू कम्प्लीटली ड्राई होने के बाद में उसका हम लोग वहाँ पे वेट कर लेते हैं और इसका जो वेट है वो यहाँ पे हमारा चार एम जी से ज़्यादा वेट यहाँ पे नहीं होना चाहिए। अगर चार एम जी से कम है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट यहाँ पे पास हो जाता है। तो I think so जो भी हमारे रबर्स के क्लोजर्स हैं उनके जो हमारे टेस्ट हैं वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.